नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल जहारखंड एजूकेशन में आपका स्वागत है। आज हम लोग कक्छा 10 समाजिक विग्ज्यान का model question paper का solution देखेंगे। ये पिछले वर्स 2021-2022 का model question paper है, term 1 का. और हम लोग term 1 का, यानि पिछले साल का model question paper का solution क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक आपके इस साल का model question paper नहीं आया है। आप लोग पिछले साल के model question paper अगर आप उसकी practice कर लेते हैं, तो ये भी आपके लिए काफी important है, क्योंकि ये questions भी आपके exam में आ सकते हैं। पिछले साल जो model question paper आया था कक्छा 10 का, उसमें total 40 प्रशन थे, सारे प्रशन का आप उत्तर देना था, सभी प्रशन एक अंग का था और किसी भी गलत उत्तर के लिए कोई अंग नहीं काटा जाना था। समय आपको मिला था तेड़ घंटे और जो पूर्णांग था वो था आपका 40 अंग। आईए सबसे पहले हम लोग पहला प्रशन देखते हैं। सबसे पहला प्रशन है फ्रांस की क्रांती कब हुई। इसका सही उत्तर होगा 1789। सामजिक उपण्ध यहां पर समाजिक लिखना चाहिए था समजिक उपण्ध यानि समाजिक उपण्ध सोशल काउंट्रेक्ट नामक पुस्तक का लिखक कौन था। इसका सही उत्तर होगा रूसो। प्रशन संख्या तीन यंग इटली सोसाइटी की अस्थापना किस ने की थी। इसका उत्तर होगा मिजनी। प्रशन संख्या चार इटली का एकिकरन कब पुरा हुआ था। इसका सही उत्तर होगा प्रशन संख्या पाँच। सुलक संग जौल वेरा लाइन की अस्थापना किसकी पहल पर की गई थी? इसका सही उत्तर होगा आपका प्रशा. प्रस्न संख्या चे जालिया वाला बाग हत्या कांड कब हुआ था? बहुत इंपर्टन कुश्चिन है. इसका सही उत्तर होगा 13 अप्रेल 1919. प्रस्न संख्या स हिंद स्वाराज नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? इसका सही उत्तर होगा महात्मा गांधी. प्रस्न संख्या आठ स्वाराज हमारा जन्रसीद अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे यह किसने कहा था? इसका सही उत्तर होगा बाल गंगाधर तिलक. प्रस्न संख्या ब्रिटिस सरकार ने कैसर ए हिंद की उपाधी से किसे समानित किया था इसका सही उत्तर होगा महात्मा गांधी परशन संख्या 10 सिमान्द गांधी किसे कहा जाता था इसका सही उत्तर होगा अब्दुल गफार खान प्रस्न संख्या ग्यारा उत्पत्ति के आधार पर संसाधन कितने परकार के होते हैं इसका सही उत्तर होगा दो परकार का एक जैव और दूसरा अजैव प्रस्ण संख्या 12 पंजाब में भूमी निमनिकरन का निमलिखित में से मुख्य कारण क्या है इसका उत्तर है अधिक सिचाई प्रस्ण संख्या 13 प्रथम प्रित्वी सम्मेलेन का आयोजन किस वर्स किया गया था इसका सही उत्तर होगा 1992 प्रस्ण संख्या 14 किस राज में काली मिरिदा मुख्य रूप से नहीं पाई जाती है ध्यान देना है नहीं पाई जाती है इसका सही उत्तर होगा राजस्थान प्रस्न संख्या 15 इन में से कौनसी टिपनी प्राक्रितिक वनस्पति जात और प्रात्राणे जात के हरास का सही कारण नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका क्रिसी प्रसार। ठीक है, प्रस्न संख्या 16 बाग पर्योजना की शुरुवात किस वर्स हुई इसका सही उत्तर होगा 3770. प्रस्न संख्याग 17. अंतरास्ष्टिय प्राकृतिक संदक्षण और प्राकृतिक संसाधन संदक्षण संग के द्वारा विभाजन में किस श्रेनी को रखा गया है? इसका सही उत्तर होगा इन में से सभी. प्रस्न संख्या 18, 24 अतापदी में किसने दिल्ली में सीरी फोर्ट छेतर में जल की सप्लाई के लिए हौज खास का निर्मान करवाया था इसका सही उत्तर होगा इल्टू तम इसने प्रस्न संख्या 19, निमलिखित में से कौन सा व्यक्तव बहु उद्देश्य नदी पर्योजनाओं के पक्ष में दिया गया तर्क नहीं है ये ध्यान देना है इसका सही उत्तर होगा आपका गः बहु उद्देश्य प्रियोजनाओं के वरीहत अस्तर पर विस्थापन होता है और अजिवी का खत्म होती है ऐसा कोई जरूरी नहीं है प्रस्न संख्या 20 सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया गया है इसका सही उत्तर होगा नर्मदा प्रस्न संख्या 21 समाने किस देश का विकास किस आधार पर निधारित किया जा सकता है किसी देश का विकास किस आधार पर निधारित किया जा सकता है इसका सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी प्रतिव्यक्ति आए भी होगा ओसत सक्छरता दर भी होगा लोगों की स्वास्त स्तिथी भी होगी प्रसन संख्या 22 मान लिजिए कि किसी देश में चार परिवार है इन परिवारों की प्रतिव्यक्ति आए 5,000 है अगर तीन परिवारों की आये क्रमसा चार हजार, साथ हजार और तीन हजार है तो चौथे परिवार की आये क्या होगी ठीक है तो देखें यहां पर क्या कहा जा रहा है परिवार में प्रतिव्यक्ति आये कितना है पांच हजार है ठीक है और कितने परिवार है चार परिवार है है ना तो यहां पर जो है आपका तीन परिवार का आए चार हजार साथ हजार और तीन हजार आप इनको जोड़ लिजे तो कितना हो जाता है इनका हो जाता है साथ चार एक ज्यारा एक ज्यारा और तीन चौदा ठीक है अब चौदा हो गया परती व्यक्ति कितना पताया जारा है पांच जार ठीक है तो अगर चार व्यक्ति का जोड़ेंगे तो चार व्यक्ति का तो बीस हजार होता है तो यहाँ पर तीन लोगों का जो आय है उसे जोड़कर 14,000 हो गया तो जो 14 परिवार होगा उसका आए क्या होगा उसका आए जो है 6,000 होगा प्रशन संख्या 23 मानो विकास रिपोर्ट देशों की तुलना किस अधार पर करती है ठीक है मानो विकास का जो रिपोर्ट होता है देशों का वो किस अधार पर करती है इसका सही उत्तर होग गह यानि उप्रोक्त सभी स्वास्त के अधार पर भी सिक्षा के अधार पर भी और प्रतिवक्ति आय के अधार पर भी प्रस्न संख्या 24 एक वर्स में पैदा हुए परती 1000 जिवित बच्चों में से एक वर्स की आयू से पहले मर जाने वाले बच्चों की संख्या क्या कहलाती है इसका सही उत्तर होगा सिसु बृत्यूदर प्रस्न संख्या 25 वनोथ पादक का संग्रह करना किस छेत्रक की गतिविधी है इसका सही उत्तर होगा प्रात्मिक प्रस्न संख्या 26 वे छेत्रक जो सरकार द्वारा पंजिक्रित होते है यानि वो छेत्र जो सरकार द्वारा रज रजिस्टर्ड होते हैं और सरकारे नियम और विनियम का अनुपालन करते हैं, क्या कहलाते हैं, सही उत्तर होगा संगधित छेत्र, प्रस्न संख्या 27, रमेश, सुरेश, नरेश और राकिस चार भाई है, रमेश खेतों में काम करता है, सुरेश किसी फैक्टरी में मजदूरी क करता है, और नरेश एक सिक्षक है, और राकिस एक टैक्सी ड्राइवर है, इन में से किसके कारे सेवा छेत्रक के अंतरगत आते हैं, यानि इन में से किनका काम है, जो सर्विस जिससे समझा जाएगा, सेवा समझा जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, अगर आप यह पर होगा सिख्छक कौन है नरेश है दूसरा होगा आपका राकेश जो कि एक टैक्सी ड्राइबर है ठीक है वो भी क्या दे रहा है वो भी सर्विस दे रहा है वो भी सेवा दे रहा है तो एक हो गया आपका नरेश और दूसरा हो गया आपका कौन राकेश तो नरेश और राके के रोजगार की गारंटी मिलेगी ठीक है इसका सही उत्तर होगा सौ दिनों की प्रशन संग्या 29 एक खेत में लक्षमन और उसके परिवार के चार व्यक्ति काम करते हैं जिसमें सलाना साथ मिलकर कारे किया किन्तो उस वर्ष कुल उत्पादन में कोई व्रिद्धी नहीं हुई करन की परिस्तिती को किस सेड़ी में रखा जाएगा ठीक है तो देखे यहां पर अगर हम लोग कहें कि यह जो इस्तिती उत्पन हुआ इसको क्या कहा जाएगा तो इसे हम लोग यहां पर क्या कहेंगे इसे हम लोग यहां पर कहेंगे प्रछन विरोजगारी ठीक है प्रछन विरोजगारी काम तो किए लेकिन उत्पादन में कोई व्रिद्धी नहीं हुआ ठीक है प्रस्ण संख्या तीस अर्थ ववस्था में परतेक छेत्रम के अंतिम उत्पाद की ही गन्ना क्यों की जाती है इसका सही उत्तर होगा आपका दोहरी गन्ना की समस्या से बचने के लिए प्रस्ण संख्या 31 सत्ता की साजेदारी के संबंद में निम्न में कौन सा कथन असत्य है है ना सत्ता जो सरकार है है ना सत्ता की साजेदारी के प्रसंबंद में कौन सा कथन असत्य है इसका सही उत्तर होगा यह अस्थिरता एवं आपसी फूट को बढ़ाती है नहीं है ठीक है ये कथन असत्य है ना प्रस्ण संख्या 32 निमने में कौन बेल्जियम का एक भासाई समूह नहीं है ठीक है नहीं है तो होगा इस्पैनिस प्रस्ण संख्या 33 सुतंतर राश्टर बनने के बाद स्रिलंका में किसे राजभासा घोसित किया गया ठीक है तो इसका जो सही उत्तर हो गह सिंगली प्रस्ण संख्या 34 स्रिलंका सुतंतर राश्टर कब बना इसका उत्तर होगा 1948 प्रस्ण संख्या 35 निमने में कौन संगवाद की एक विशेष्टा नहीं है ठीक है इसका सही उत्तर होगा विभिन अस्तरों की सरकारों की अधिकार छेत्र समीधान में असपस रू निमने में कौन भारत की अनोसूचित भासा के रूप में शामिल नहीं है ठीक है तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका अर्बी प्रस्ण संख्या 37 निमने में कौन सुमेलित नहीं है यानि मैच नहीं कर रहा है ठीक है एकदम अलग है आपको ये बताना है ठीक है तो यहां पर जो होगा वो होगा अस्थानिय सरकार अवस्षिस्ट अधिकार बाकी जो चीजें है वो जो है वो तो मिलता जूलता है ना उसमें आपस में संबंध है जैसे राजय सरकार का राजय सूची केंद्र सरकार का संग्य सूची होता है केंद्र और राजय सरकार के इंद्री करन के संबंद में कौन सत्य है ठीक है इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ख की वास्तविक विकेंद्री करन की दिशा में एक बड़ा कदम उनिसो बानबे में उठाया गया ठीक है ये सत्य है प्रस्न संख्या 49 निम्न में कौन सुमेलित नहीं है ठीक है कौन सा तो हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में जहां पर हम लोग सेट टू का सॉलुशन करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद